हेलो, इस वीडियो में आज हम top margin और left margin के बारे में सीखेंगे। तो मार्जिन क्या होता है, जैसे सपोज करो ये पेज है एक, तो इस पेज का टॉप में हमने कितना स्पेस छोड़ना है और ये जो Left साइड है यहाँ से हमने कितना स्पेस छोड़ना है, तो इसके बारे में इस वीडियो में हम जानेंगे। तो सबसे पहले हम इसकी डेफिनेशन जानेंगे। Setting left margin in HTML. You can use left margin and top margin tag to specify just how much space you would like to have on both the left and top side. The margin refer to the blank area left from the edge of the page. You can use left margin attribute to leave some blank area in the left side. तो ये देखो बॉडी के बाद ये एट्रीब्यूट यूज़ किया हुआ है left margin, इसके बाद इक्वल टू लिखना है और यहाँ पे वैल्यू लिखनी है। Left margin appear inside the body tag. तो ये जो left margin होता है ये बॉडी टैग के अंदर लिखा जाता है ये। तो ये देखो बॉडी टैग के अंदर यहाँ पे left margin attribute use किया हुआ है, इसके बाद इक्वल टू लगाया हुआ है और यहाँ पे ये सिंटैक्स में वैल्यू लिखी थी, तो यहाँ पे हम वैल्यू भरेंगे। तो हमने Left साइड से कितना मार्जिन छोड़ना है, तो यहाँ पे हमने भरा 70। अगर हम यहाँ पे वैल्यू कम करेंगे तो मार्जिन कम होता जाएगा, अगर हम यहाँ पे वैल्यू बढ़ाते जाएंगे तो मार्जिन यहाँ पे बढ़ता जाएगा। This will make body text indent 70 pixels away from the left edge of the page. तो इस तरह हम left margin सेट कर सकते हैं। इसके बाद आगे करते हैं top margin. तो ये top margin की डेफिनेशन है। The top margin attribute is the distance from the top edge of the page. यहाँ पे देखो बॉडी टैग के अंदर ये एट्रीब्यूट यूज़ किया हुआ है top margin, इसके बाद यहाँ पे इक्वल टू और यहाँ पे हमने वैल्यू जो भरी हुई है 50। इसके बाद this will make the body text appears 50 pixels away from the top of the page. ये देखो नोट पैड पे हमने यहाँ पे HTML programme लिखा हुआ है। तो सबसे पहले यहाँ पे लिखा हुआ है HTML, उसके बाद हेड, उसके बाद टाइटल। तो टाइटल में हमने क्या लिखा हुआ है, सेटिंग the margins. इसके बाद टाइटल को बंद किया हुआ है, इसके बाद हेड को बंद किया हुआ है, इसके बाद यहाँ पे हेडिंग टैग यूज़ किया हुआ है, इसके बाद यहाँ पे बॉडी टैग, इसके बाद यहाँ पे एट्रीब्यूट यूज़ किया हुआ है बॉडी के अंदर top margin. तो top margin जो है हमने यहाँ पे वैल्यू भरी हुई है 50। तो top margin कितना स्पेस छोड़े, यहाँ पे 50 वैल्यू भरी हुई है और left margin यहाँ पे हमने 70 वैल्यू भरी हुई है। हमने यहाँ पे सेटिंग की हुई है कि ये जो पैराग्राफ है ये top margin इसका 50 रहे और ये left margin इसका 70 रहे। इसके बाद क्या करेंगे, हम यहाँ पे फाइल पे जाएंगे और इसको सेव करेंगे। तो सेव एज पे क्लिक करेंगे। सेव एज पे क्लिक करने के बाद कहाँ पे इसको सेव करना है, तो इसको हम यहाँ पे डेस्कटॉप पे सेव करेंगे। यहाँ पे डेस्कटॉप पे क्लिक किया। इसके बाद यहाँ पे फाइल नेम, तो इसके बाद हम यहाँ पे फाइल नेम देंगे। तो फाइल नेम हमने यहाँ पे दिया ASD, ये फाइल नेम दिया। इसके बाद .html ये लिखा। इसके बाद यहाँ पे सेव पे क्लिक करेंगे, ये सेव कर दी। इसके बाद ये देखो डिफ़ॉल्ट ब्राउज़र में ये ASD नाम की फ़ाइल आ जाएगी, इसको यहाँ पे हम ओपन करेंगे। तो ये देखो यहाँ पे ये फाइल ओपन हो गई है। तो ये देखो यहाँ पे ऊपर से ये देखो ये top margin है, तो ये देखो top margin यहाँ पे 50 है, तो यहाँ पे ये जो स्पेस आ गया 50 आ गया। इसके बाद ये लेफ्ट मार्जिन यहाँ पे हमने 70, ये देखो ये 70 मार्जिन यहाँ पे आ रहा है। अगर हम यहाँ पे मार्जिन को बढ़ाते हैं, जैसे top margin, जब top margin यहाँ पे हम 50 की जगह 100 करेंगे तो ये जो मार्जिन है इसके बीच में ये बढ़ जाएगा। ये देखो इसको करके देखते हैं, यहाँ पे 50 की जगह हम यहाँ पे 100 करेंगे, ये 100 किया। 100 करने के बाद जब हम इसको सेव करेंगे, ये सेव पे क्लिक किया। इसके बाद जब हम इसको रिफ़्रेश करेंगे तो ये जो स्पेस होगा ये यहाँ पे बढ़ जाएगा। ये देखो इसको रिफ़्रेश किया, रिफ़्रेश करने के बाद ये देखो यहाँ पे ये जो मार्जिन है ये बढ़ गया। इसके बाद अगर हम यहाँ पे 100 की जगह यहाँ पे वैल्यू बढ़ाते हैं, जैसे 200 यहाँ पे की 200, इसके बाद इसको सेव करते हैं, ये सेव। इसके बाद फिर यहाँ पे रिफ़्रेश करते हैं तो ये जो है ये डबल हो जाएगा। ये देखो यहाँ पे रिफ़्रेश किया तो ये देखो ये जो मार्जिन है यहाँ पे ये बढ़ गया। इसके बाद यहाँ पे लेफ्ट मार्जिन है, ये लेफ्ट मार्जिन यहाँ पे कितना मार्जिन है, यहाँ पे 70 है, तो इसको हम यहाँ पे बढ़ाते हैं, जैसे 70 की जगह यहाँ पे हम करेंगे 150, ये 150 यहाँ पे हमने वैल्यू यहाँ पे रखी। इसके बाद जब हम इसको सेव करेंगे, ये सेव पे क्लिक किया, इसके बाद यहाँ पे इसको रिफ़्रेश करेंगे तो ये जो लेफ्ट मार्जिन है ये यहाँ पे बढ़ जाएगा। ये देखो ये जो पैराग्राफ है ये आगे चला जाएगा। इसको करके देखते हैं, यहाँ पे इसको रिफ़्रेश किया, रिफ़्रेश करने के बाद ये देखो ये जो मार्जिन है ये 150 है यहाँ पे। तो इस तरह से मार्जिन को यहाँ पे हम कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने ये सीखा कि top margin की सेटिंग कैसे की जाती है और लेफ्ट मार्जिन की सेटिंग कैसे की जाती है, इसके बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब my channel.